Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, MCC का mop up round start हो चुका है और जो सेकंड राउंड के बाद जो वैकेंट सीटें हैं वो डिस्प्ले हो गई हैं कि mop up round के लिए कितनी कितनी सीटें हैं। तो इस Video में हम चर्चा करेंगे कि कौन से Institute के लिए कितनी सीटें हैं, कौन से कोटा में कितनी सीटें हैं। मैं आपको Institute वाइज, कोटा वाइज सीटें इसमें बताऊंगा कि कितनी सीटें वैकेंट रही हैं। तो सबसे पहले हम बात करें टोटल सीट्स की, जिसमें MBBS, BDS सभी शामिल हैं, गवर्नमेंट और प्राइवेट की सारी सीटें शामिल हैं। वो जो सीटें वैकेंट हैं वो 3675 सीट्स वैकेंट हैं। इसमें डीम्ड यूनिवर्सिटी भी शामिल है, एम्स भी शामिल है, इसमें BHU जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है, BHU, MU वो भी शामिल है, DU internal की, MBBS, BDS की, यानी टोटल सीटें 3675 हैं। अब मैं आपको इसमें MBBS की जो वैकेंट सीटें हैं वो बता देता हूं कि MBBS की जो वैकेंट सीट हैं वो इन सभी Institute के लिए, जिसमें डीम्ड भी शामिल है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी भी शामिल है, DU भी शामिल है, यानी कि जो टोटल MBBS की सीटें हैं वो सीटें हैं इसमें टोटल MBBS की सीटें वो ये आप Institute वाइज देख सकते हैं कौन-कौन से Institute में कितनी सीटें वैकेंट हैं। तो इसमें जो टोटल सीटें वैकेंट हैं वो हैं इसमें 2127 सीट्स, यानी कि 2127 सीट MBBS की सभी Institute के लिए हैं, जिसमें डीम्ड वगैरह भी शामिल हैं। BDS की बात करें तो 1548 टोटल BDS की सीट्स हैं, जिसमें सारे Institute शामिल हैं। अब हम बात करें एम्स में MBBS की जो सीटें वैकेंट हैं वो 227 सीट्स हैं। इन इन एम्स में ये सीटें वैकेंट हैं। आप इसकी वेबसाइट पर देख सकते हैं, वेबसाइट पर ये सीटें पड़ी हुई हैं। इसके बाद में डीम्ड की टोटल सीट देखें हम MBBS की कितनी सीट वैकेंट हैं, तो टोटल डीम्ड की मैनेजमेंट में 776 सीट्स वैकेंट हैं। इसके बाद में ESIC की देखें हम MBBS की, ESIC की, MBBS, BDS की कितनी सीटें हैं, क्योंकि BDS की इसमें टोटल एक ही कॉलेज है, तो इसमें टोटल 46 MBBS की और BDS की सीट्स वैकेंट हैं ESIC कोटा के लिए। अभी DU internal की बात करें तो DU internal जिसमें दिल्ली का कोटा है उसमें 17 सीट्स वैकेंट हैं। Maulana Azad, Lady Hardinge University of Delhi, तो इस प्रकार से आप ये सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं कि कौन सी कैटेगरी में कितनी सीटें हैं इसमें। इसके बाद में आईपीयू की बात करें जिसमें आरएमएल और वीएमएमसी दोनों आते हैं, उसमें इन दोनों इंस्टीट्यूट में आठ सीट वैकेंट हैं। जिपमर ओपन की बात करें हम तो जिपमर ओपन में टोटल 27 सीट्स वैकेंट हैं अभी भी। इसके बाद में एएमयू और बीएचयू की बात करें तो एएमयू ओपन के लिए चार सीट वैकेंट हैं, बीएचयू ईडब्ल्यूएस के लिए एक सीट है और बीएचयू एससी कैटेगरी के लिए चार सीट हैं। इन दोनों को मिला के टोटल नाइन सीट्स वैकेंट हैं इन दोनों को मिला करके। तो इस प्रकार से ये इसमें एएमयू और बीएचयू कोटे में ये सीटें हैं इसमें। अब हम एनआरआई सीटों की बात करें तो एनआरआई की काफ़ी सीटें वैकेंट हैं इसमें और ये एनआरआई की सीटें बाद में इंस्टीट्यूट द्वारा भरी जाएंगी, आ, क्योंकि इसमें सभी एनआरआई की सीटें इसमें भरी नहीं जाती, जो वैकेंट सीट रहेंगी वो इंस्टीट्यूट द्वारा भरी जाएंगी। तो ये 1004 सीट्स एनआरआई की बची हैं डीम्ड यूनिवर्सिटी में। तो ये पूरा सीट मैट्रिक्स था, कौन सी कैटेगरी में कितनी सीटें हैं। एम्स की 227 सीट्स वैकेंट हैं अभी। तो इस प्रकार से ये इंस्टीट्यूट वाइज था। तो आप इसमें सीट मैट्रिक्स देख सकते हैं, इसका सीट मैट्रिक्स डाल दिया गया है। तो ये जानकारी थी सीट मैट्रिक्स के बारे में mop up round के लिए, एमसीसी के लिए। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।